तो हेलो दोस्तों, कैसे हो सब? आपका स्वागत है मेरे नए वीडियो में। मेरा नाम है नीरज और आप देख रहे हो Neeraj Nowadays. तो दोस्तों, आप सब लोगों की डिमांड पर आज मैं आपको बताने वाला हूँ अपने OFFDUTY INDIA पैंट की कंडीशन जो मैंने ब्लैक कलर में खरीदी थी एक साल पहले। और इस पैंट की जो अनबॉक्सिंग वीडियो, अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी, अगर आप देखना चाहते हो तो वो भी आप जाके देख सकते हो। और उसके बाद मैंने एक महीने बाद की कंडीशन वीडियो भी बनाई थी, अगर आपको वो देखना है तो वो भी देख सकते हो। साथ ही साथ OFFDUTY INDIA की मैंने और भी कपड़ों की अनबॉक्सिंग करी है, अगर आपको उन वीडियोस में इंटरेस्ट है तो वो भी जाके आप चेकआउट कर सकते हो। तो एक साल तक इस्तेमाल करने के बाद उसकी आज कंडीशन कैसी है वो मैं आपको बताने वाला हूँ। तो वीडियो एंड तक देखना। अगर आप इस चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। अगर आपने ऑलरेडी सब्सक्राइब कर रखा है तो वीडियो को लाइक कर देना, नीचे कमेंट कर देना कि मुझे नेक्स्ट कौन से कपड़े की कंडीशन की वीडियो बनानी चाहिए। और अगर आपने मुझे Instagram पर फॉलो नहीं किया है तो Instagram पर फॉलो कर लेना Neeraj underscore nowadays. So without any further ado let's start main part of this video. तो दोस्तों आ, ये रही पैंट, देखो। अब हम इस पैंट में ना आ, दो तीन पॉइंट पर बात करेंगे। एक पहला इसके फैब्रिक के ऊपर, फैब्रिक कैसा रिएक्ट किया है, क्या चेंजेस आए हैं। सेकंड, कंफर्ट में क्या चेंज आया है। एंड थर्ड, स्टिचिंग वगैरह से रिलेटेड हम बात करेंगे। एंड फोर्थ, कितना वर्थ था मेरे लिए। इसको मैंने लगातार यूज किया, बहुत ही गंदी तरीके से यूज किया, मैंने बहुत पहना, रेगुलर पहना है। वॉश करने के बाद मैंने इसको एक और बार पहना था, एक बार पहनने के बाद मैं दिखा रहा हूँ, अभी मैंने दोबारा वॉश नहीं किया, वॉश करने के लिए डालूँगा। जो इसके लिंट्स थे, यानी जो धागे बन रहे थे, वो थोड़े थोड़े निकलना स्टार्ट हो गए थे, टूटना अपने आप, तो उसकी रफनेस जो है वो ऑलमोस्ट जा चुकी है थोड़ी। कलर में हल्का फुल्का सा, मान लो पॉइंट फाइव परसेंट हल्का चेंज हुआ है, लेकिन पूरा चेंज नहीं हुआ है। और धोने के तरीके में भी होता है। आ, मैंने कोई ऐसा ड्राई क्लीनिंग के लिए ऐसा उस तरीके से मैंने इसको धोया नहीं है, तो नॉर्मली जो घर में धोते हैं सोडा साबुन उसी से धोया है, वही वॉशिंग मशीन नॉर्मल उसी से धोया है। कभी कभार खारे पानी से भी धुल गया है, तो हल्का फुल्का जो वाइटनेस है इसमें पॉकेट्स में, हो सकता है उसकी वजह से आया हो। जितना वाइटनेस दिख रहा है ये थोड़ा ओल्ड स्कूल वाइब दे देता है। तो ये तो मैंने बैठ बैठ के घिसा है ऑब्वियसली, मुझे लग रहा है। अगर आपने पुरानी वीडियो देखी है तो सॉलिड ब्लैक था यहाँ पे, बट ये ऐसा नहीं है कि वाइट है गंदा लग रहा है, पीछे से देखोगे तो ये देखो लगता ब्लैक ही है, फोटोज वगैरह क्लिक करो तो ब्लैक ही आता है मोस्टली। तो अभी इसके स्टिचेस की बात करते हैं, इसकी सिलाई की। अब आपको ये दिख रहा होगा कि यहाँ से ना कहीं से भी सिलाई निकली नहीं है, एक भी धागा कहीं से भी निकला नहीं है। तो मान लो कि सिलाई बहुत पक्की है इनकी, भले ही आपके पॉकेट साइड से हो गए, यहाँ से कहीं से भी सिलाई निकली नहीं है। देखो देखो, हल्का सा भी कोई प्लेस नहीं है जहाँ से सिलाई निकली हो। हाँ वो टॉपिक अलग है कि लाइक इसका बटन जो है वो टूट गया था, स्टार्टिंग में ही टूट गया था इसका बटन। आ, तो वो वो मैंने लगवाया नहीं, थोड़ा आलसी हूँ मैं इन चीज़ों में। मैंने कहा बेल्ट लग रहा है तो इसमें बटन क्यों लगाऊँ। <laughs> सिलाई कहीं से भी हल्की सी भी नहीं निकली है, आपको अगर दिख रहा हो तो। इसके पहनने के एक्सपीरियंस में मुझे बिल्कुल भी चेंज नहीं दिखा। स्टार्टिंग में जो आ, पैरों में जो रफनेस फील होती थी जीन्स की, वो अभी भी फील होती है। शायद कपड़े की क्वालिटी चेंज नहीं हुए, दैट्स वाई वो फील चेंज नहीं हुआ। अगर कपड़े की क्वालिटी में चेंज आता, कपड़ा लो हो जाता या फिर क्वालिटी थोड़ी ढीली पड़ जाती तो आपके कंफर्ट में भी चेंज आता, लेकिन मेरे कंफर्ट में पहनने में कुछ चेंज नहीं आया, वही रफनेस अभी भी है। तो दोस्तों ये थी मेरे पैंट की कंडीशन एक साल यूज करने के बाद, off duty rigid black jeans use करने के बाद। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना और नीचे कमेंट कर देना कि मुझे नेक्स्ट क्या अनबॉक्स करना चाहिए या फिर कौन से कपड़े की कंडीशन की वीडियो मुझे बनानी चाहिए। तो हम मिलेंगे नेक्स्ट वाली वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care and peace out.